नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस वीडियो में, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने Phonepe application से अपने bank account को हटाना चाहते हैं या मल्टीपल अकाउंट्स वहां पर हो गए हैं और अब आपसे चाहते हैं कि एक दो अकाउंट्स ही रखें, बाकी सारे हटा दें, तो वो कैसे आप कर सकते हैं, कैसे वहां से bank account को हटा सकते हैं, उस एप्लीकेशन से निकाल सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको उसके बारे में सारी जानकारी मिल सके। और साथ ही सब्सक्राइब अगर नहीं किया है आपने तो सब्सक्राइब का बटन भी दबा दीजिए। उससे होगा ये कि आपको हमारे चैनल पर जितने भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हैं उनकी जानकारी मिल जाएगी। सो, इस होम पेज पर दोस्तों आपको अपना ऐप ड्रॉअर खोल लेना है। अगर आप किसी भी फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं, ऐप ड्रॉअर में आप Phonepe सर्च कर लीजिए। जिस प्रकार से Phonepe दिख जाता है तो आप इसे एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर ये पहले मांगता है वेरिफिकेशन कि आप ही हैं या कोई और आपका Phonepe यूज़ कर रहा है। तो अगर आप हैं, आप अपना पैटर्न, पासवर्ड या फिंगरप्रिंट लॉक जो भी है दे सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन आते हैं इस प्रकार से कि बैंक बैलेंस चेक करना है, अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है, फ़ोन से ट्रांसफ़र करना है, जो भी आप काम करना चाहते हैं। तो हमें क्योंकि bank account हटाना है, अब अगर आप बैंक बैलेंस चेक करने जा रहे हैं, देखिए यहाँ पर दो प्रकार के बैंक दिख रहे हैं मेरे, एक दो। तो अगर मान के चलिए मैं एक रखना चाहता हूँ, एक हटाना चाहता हूँ, तो कैसे करेंगे? आपको दोस्तों जाना है माय मनी के ऑप्शन पर, ये जो माय मनी नीचे लिखा हुआ है उस पर जैसे ही आप जाते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको इस प्रकार के ऑप्शंस दिखाई देते हैं, bank accounts, debit cards, credit cards, auto pay, PhonePe wallet, PhonePe gift cards. तो दोस्तों बेसिकली ये चीज़ वही है कि अगर आपके डेबिट कार्ड जो भी आपने डाले हुए हैं यहाँ पर आपको शो करेंगे, आपने क्रेडिट कार्ड्स अगर इसमें ऐड किया हुआ है तो यहाँ पर दिखेंगे, और जितने bank accounts आपने ऐड किए हैं वो दिखते हैं आपको इस वाले ऑप्शन पर, और साथ ही उनकी upi भी। तो इस पर हमें करना है क्लिक। तो यहाँ पर हम चले जाते हैं। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहे हैं दो अकाउंट्स अभी, लेकिन आप ये समझ पा रहे हैं कि दोनों में ही रिमूव का ऑप्शन कहीं पर भी नहीं दिख रहा है या हटाने के लिए किसी प्रकार का कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है। आप सिर्फ अभी यहाँ पर कर सकते हैं set as primary, set as primary या फिर बैलेंस चेक कर सकते हैं, और बैलेंस आपको यहाँ पर शो होगा जैसे ही आप अपना UPI पिन डालते हैं। या फिर आपको मिलता है ये नीचे एक ऑप्शन जिसमें लिखा हुआ है add new account, bank account. तो bank account ऐड करने का ऑप्शन तो दिया जा रहा है Phonepe की तरफ से, लेकिन हटाने का नहीं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये जो एरो आप यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों, मान के चलिए मुझे ये bank account हटाना है, तो ये जो एरो है उस पर आप कर दीजिए क्लिक। उस पर आप जैसे ही टैप करते हैं आप जाते हैं इस प्रकार के एक ऑप्शन पे, जहाँ पर आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाती है, अकाउंट कैसा है, UPI पिन, ये वो सारी चीज़ें। यहाँ पर आप चाहें दोस्तों तो और भी जो भी UPI आईडीज़ है आपकी, मान के चलिए अमेज़ॉन की, गूगल पे की या फ़ोन पेटीएम की, वो आप यहाँ पर ऐड कर लीजिए। तो एक ही एप्लीकेशन से सारे काम हो जाते हैं, सारे के सारे काम। आप कोई पेमेंट रिसीव करना चाहते हैं तो आप ये भी देंगे तो Phonepe भी आपको नोटिफाई करेगा। तो बहुत सारे काम यहाँ से हो जाते हैं। फिर सबसे लास्ट में आपको यहाँ पर लाल कलर के अक्षरों में दिख रहा होगा अनलिंक bank account, बस इसे पर हमें क्लिक करना है। जैसे आप इससे दबाते हैं, देखिए if you unlink this bank account you will not be able to make any transfers through it using the Phonepe app. This will not affect your bank account और its usage through other apps in any way. तो ये कहना चाह रहा है आपके bank account पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, किसी भी एप्लीकेशन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, बस आप Phonepe के माध्यम से इस bank account को यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यही तो हमें चाहिए था। हम इसे कर देते हैं अनलिंक। तो ये अनलिंक का ऑप्शन दबा दीजिए आप, ये मैंने दबा दिया है और देखिए ये हो गया अनलिंक। यहाँ पर आपको सिर्फ एक अकाउंट अभी दिखाई दे रहा होगा। ऐड करना चाहते हैं तो उसका वीडियो आपको मिल जाएगा, हमने बना, बनाया हुआ है। यहाँ से आप अनलिंक कर दीजिए और बस आपका काम हो जाता है। दोस्तों अगर आप इसे भी अनलिंक करना चाहते हैं तो सिंपली आपको यही एरो दबाना होगा, ये जो एरो है यहाँ पर, और बस यहाँ पर नीचे आप देखेंगे कि अनलिंक bank account का ऑप्शन है। फ़िलहाल मैं इस अकाउंट को रखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर ये काम नहीं करूँगा। दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और कमेंट सेक्शन में अपने सुझाव देना ना भूलें। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, तो उसका सॉल्यूशन आपको दिया जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।